Good morning class 11th Hindi class में आपका स्वागत है। बच्चों चलिए कबीरदास जी का जो पद था जितना शेष रह गया था चलिए उसको देख लेते हैं, उसका भावार्थ देख लेते हैं। तो क्या है, क्या है पंक्तियाँ? साखी शब्द ही गावत भूले आत्म खबर न जाना। देखिए ऊपर कबीरदास जी ने कहा था कि ये लोग क्या है, टोपी और माला पहनकर ये लोग क्या है पाखंड करते हैं और इनके गले में माला और इनके सर पर टोपी और माथे माथे पर तिलक देख करके इनके पाखंड का सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है। और उसी क्रम में वे आगे कह रहे हैं कि साखी शब्द ही गावत भूले आत्म खबर न जाना। वास्तव में ये वे जो पाखंडी लोग हैं वे दूसरों को ज्ञान देने के लिए साखी शब्द गाते फिरते हैं। दूसरों को मतलब कहने का भाव ये है कि वे दूसरों को उपदेश देते फिरते हैं, किंतु आत्म खबर न जाना, वे वास्तव में अपनी अंतरात्मा में बसे परमात्म तत्व का परमात्म तत्व को नहीं जानते। उनकी आत्मा में बसे जो परमात्मा है उसको वो वे नहीं जानते। वास्तव में वे ईश्वर को नहीं पहचानते, परंतु दूसरों को ज्ञान देने के लिए वे लोग साखी शब्द गाते फिरते हैं, मतलब धर्म का उपदेश देते फिरते हैं। आगे कबीरदास जी कह रहे हैं, हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रहमाना। कबीरदास जी आगे कह रहे हैं कि हिंदू कहता है मुझे राम प्रिय है, मतलब हिंदू राम को मानता है, उसके लिए राम अत्यधिक प्यारे हैं। और तुर्क रहमाना, और जो मुसलमान है, तुर्क मतलब मुसलमान, तो, तो मुसलमान के लिए मुसलमान जो है रहमान को मानता है। और आपस में दो लर लर मुए मर्म न काहू जाना, और वे दोनों इस तरह से राम और रहीम के नाम पर लड़ते झगड़ते रहते हैं और एक दिन मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। मतलब ये अपने पूरे जीवन राम और रहीम के नाम पर लड़ते झगड़ते रहते हैं, जब तक कि इनकी मृत्यु नहीं हो जाती तब तक ये अपने अपने धर्म को श्रेष्ठ और दूसरे के धर्म को निकृष्ट बताते हुए राम और रहीम के नाम पर लड़ते रहते हैं। लेकिन मर्म न काहू जाना, परंतु सच्चाई ये है, सत्य यह है कि ईश्वर को न हिंदू ने समझा है और न मुसलमान ने, न ईश्वर के तत्व को, ईश्वर के मर्म को न हिंदू समझ पाया न मुसलमान समझ पाया।
और आगे कह रहे हैं कबीरदास जी, घर घर मंत्र देत फिरत हैं महिमा के अभिमाना। और ये जो लोग हैं, जो पाखंडी लोग हैं, वे जो अपने अपने धर्म को मानने वाले हैं, ऐसे पाखंडी लोग घर घर जाकर लोगों को गुरु मंत्र देते फिर रहे हैं। घर घर जाकर लोगों को उपदेश देते हैं, लोगों को सीख देते फिर रहे हैं। वास्तव में ये क्या है? महिमा के अभिमाना। ये उनको अपनी महिमा को बढ़ाने का बहाना मात्र है। अपनी गरिमा को, अपने मान को, अपने नाम को बढ़ाने का, अपने यश को बढ़ाने का एक दिखावा मात्र है। वो अपने यश को बढ़ाना चाहते हैं, वास्तव में उनको ज्ञान नहीं है। ये जो घर घर जाकर लोगों को ज्ञान देते फिरते हैं, गुरु मंत्र बांटते फिरते हैं, वास्तव में इनको सच्चा ज्ञान नहीं है। कबीरदास जी पीछे से कहना चाहते हैं, उनके कहने का भाव यह है कि अगर वास्तव में इनको सच्चा ज्ञान हो जाता तो फिर ये मोह माया में मोह माया में फंसे ही क्यों रहते? इनके अंदर अपना नाम कमाने का लोभ ही क्यों होता? ये लोगों के घर जाकर उन्हें सीख क्यों देते? उन्हें अपना शिष्य क्यों बनाते फिरते? वास्तव में जब उन्हें ईश्वर का ज्ञान हो जाता है या जिस भी व्यक्ति को ईश्वर का ज्ञान हो जाता है, आत्म अपने आत्म स्वरूप को जो व्यक्ति पहचान लेता है, फिर यह वह इस दुनिया के माया मोह में नहीं फंसता, उसमें नहीं भटकता। तो ये लोग जो पाखंडी लोग हैं, घर घर जाकर गुरु मंत्र देते फिर रहे हैं, वास्तव में इसी के द्वारा ये अपनी महिमा को बढ़ाना चाहते हैं। वास्तव में इससे इनको अभिमान, मतलब ये गर्व होता है कि मैं लोगों को मंत्र दे रहा हूँ, लोग मेरे मुझसे गुरु दीक्षा ले रहे हैं, मेरी बात मान रहे हैं, मैं श्रेष्ठ हूँ। तो इस तरह से इनके अभिमान को तृप्ति मिलती है। वास्तव में ये कोई ज्ञानी वानी नहीं है। आगे कह रहे हैं कबीरदास जी, गुरु सहित सिख सब बूढ़े अंतकाल पछताना। ऐसे गुरु अपने शिष्यों सहित भवसागर में डूब जाएँगे। मतलब ये गुरु तो डूबेंगे ही, साथ में अपने शिष्यों को भी ले डूबेंगे, क्योंकि इन्हें तो खुद ज्ञान है ही नहीं, खुद ये अल्प ज्ञानी है। और जब ये अल्प ज्ञानी हैं, महामूर्ख हैं, तो ये दूसरों को क्या ज्ञान देंगे? तो इस तरह से इनका तो डूबना तय है, इनका डूबना निश्चित है। और जो इनसे ज्ञान ले रहे हैं, जो इनसे गुरु दीक्षा ले रहे हैं, इनके साथ साथ वे भी डूब जाएँगे, क्योंकि बिना ईश्वर का ज्ञान पाए, बिना ईश्वर में तल्लीन हुए इस भवसागर से पार नहीं जाया जा सकता। और अंतकाल पछताना, और अंत में इनके हाथ सिर्फ पछतावा ही आएगा, अंत में इन्हें पछताना ही पड़ेगा। और इनके साथ साथ इनके शिष्य जो इनसे गुरु दीक्षा लेते हैं, साथ साथ वे भी पछताएंगे कि ना आ, कि नाहक मैंने अपना पूरा जीवन इस ढोंग में, इस पाखंड में व्यतीत किया। यदि सच्चे मन से, सच्चे हृदय से मैंने ईश्वर को भज लिया होता तो शायद आज कुछ और हालात होते, शायद आज हमें मुक्ति मिल गई होती, शायद हमें इस संसार में इतने कष्ट न भोगने पड़ते। आगे कबीरदास जी कहते हैं कि कहे कबीर सुनो हो संतो, ये सब धर्म मर्म, ये सब भर्म भुलाना। कबीरदास जी कहते हैं कि हे साधुओं सुनो, कबीरदास जी कहते हैं कि हे संतो सुनो, ये जो संसार के प्राणी हैं, समस्त संसार के जो मनुष्य हैं, वास्तव में ये भ्रम में भूले हुए हैं, वास्तव में ये भ्रमित हो गए हैं और भ्रम के कारण ये अपने आप को भूल गए हैं, अपने स्वरूप को ये भूल चुके हैं, अपने मुख्य लक्ष्य को ये भूल चुके हैं। और केतिक कहो कहाँ नहीं माने, मैंने इनको कितना समझाया, मैंने इन्हें कितना नहीं समझाया, कितना समझाया अर्थात मैंने इनको बहुत समझाया, कहाँ नहीं मानो, परंतु इन्होंने मेरा कहा नहीं माना, मेरी बात को नहीं माना। आगे कबीरदास जी कहते हैं सहजे सहज समाना, वास्तव में जो ईश्वर है उसे तो सहज साधना से ही पाया जा सकता है, सिर्फ प्रेम भाव से, सच्चे मन से, भक्ति के द्वारा ही ईश्वर को पाया जा सकता है। जो स्वाभाविक सच्चा प्रेम है उसी के द्वारा ही ईश्वर को पाया जा सकता है। ईश्वर कोई ज्ञान नहीं देखता, कोई पाखंड ईश्वर को नहीं चाहिए, कोई क्रियाकलाप या और कोई वस्तु ईश्वर को नहीं चाहिए संसार के प्राणियों से, क्योंकि संसार में जो कुछ भी है वह सब तो ईश्वर का ही दिया हुआ है। सब सब कुछ ईश्वर की ही कृपा से है, सब कुछ ईश्वर का ही है। तो इस संसार के प्राणियों से ईश्वर को कुछ भी नहीं चाहिए। वास्तव में ईश्वर सच्चे सरल सहज हृदय वालों को ही प्राप्त हो सकता है। सहज प्रेम से, स्वाभाविक भक्ति से ईश्वर को पाया जा सकता है, न कि किसी कर्म कांड से। तो बच्चों, यहाँ पर आपका ये जो भावार्थ था पूरा हो गया, मतलब कबीरदास के पद का जो भावार्थ था पूरा हो गया, आपका काव्य का एक चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब देखिए यहाँ पर आपकी में लर लरी में, लरी लरी में क्या है? पुनरुक्त प्रकाश अलंकार है। और साखी शब्द ही गावत भूले, यहाँ पर आपका अनुप्रास अलंकार है। और इस पद में जैसा मैं बार बार बताती जा रही हूँ कि कबीर ने हिंदू मुसलमान दोनों पर कटाक्ष किया है।